हेलो फ्रेंड, फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल मेजर Target पर। तो फ्रेंड, जैसा कि आपको पता है कि हम प्रत्येक रविवार यानी कि संडे को क्लास टेन के सभी सब्जेक्ट का धमाकेदार टेस्ट लेते हैं, जिनमें आपको जो है ना तीस में से सिर्फ और सिर्फ पच्चीस सही करके दिखाना है, ठीक है। अगर आप पच्चीस यहाँ पे तीस में से पच्चीस सही करके दिखाते हैं ना तो हम समझ जाएंगे कि आपका तैयारी काफ़ी अच्छी तरीके से चल रही है, ठीक है। इसलिए क्लास को शुरू से लेकर आखिरी तक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आज की इस क्लास में हम लोग ऐसे ऐसे इंपॉर्टेंट वस्तुनिष्ठ प्रश्न को लेके आए हुए हैं जो आपके बोर्ड एग्जाम में सौ प्रतिशत लड़ेगा। इसीलिए वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड है, फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके जो है ना ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और जिस भी विद्यार्थियों को अभी तक हम अपने व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो आप लोग को जो है ना शाम तक सभी विद्यार्थियों को व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ देंगे। और जो भी विद्यार्थी व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो सिंपली मेरा व्हाट्सएप नंबर को सेव कीजिएगा। मेरा व्हाट्सएप नंबर है six two zero six zero seven six five six nine, ठीक है। इस नंबर को आपको सेव करना और आपको बोलना है कि सर हमें व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए, हम जो है ना आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ देंगे, क्योंकि यहाँ पे व्हाट्सएप ग्रुप का काफ़ी सारे बेनिफिट्स आपको मिलेगा, ठीक है। तो फ्रेंड है, इस क्लास को शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर कीजिएगा और आप कोशिश कीजिएगा कि एक एक क्वेश्चन का आंसर लाइव चैट में या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा, ठीक है। इससे हमको ये पता चलेगा कि आपका कितना सही है। अगर आप तीस में से पच्चीस सही कर देते हैं ना तो हम समझ जाएंगे कि आपका तैयारी काफ़ी बेहतर है। चलिए देखते हैं यहाँ पे आज का फर्स्ट नंबर जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कई वर्षों यहाँ से ये प्रश्न जो है ना कई वर्षों से लगातार पूछते हुए आ रहे हैं। तो प्रश्न एक रहा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि दो क्रमिक सम संख्याओं का मस यानी कि एच सी एफ होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्रमिक मतलब होता है लगातार, तो दो लगातार सम संख्याओं का मस यहाँ पे आपसे पूछ रहा है, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा दो लगातार सम संख्या क्या क्या हो सकता है, दो कमा चार हो सकते हैं, ये हो गया आपका दो लगातार सम संख्या। फिर आपका क्या हो सकते हैं, छः कमा आठ हो सकते हैं। इसी प्रकार आपका क्रमिक लेना है, लगातार संख्या लेना है, सम संख्या लेना है, ठीक है। यहाँ पे दो कमा चार लिए, छः कमा आठ लिए हैं और बारह कमा चौदह लिए हैं। अगर आप यहाँ पे किसी भी कर, यहाँ पे अगर आप इसका मसा निकालने की कोशिश करते हैं, इसका भी मसा निकालेंगे ना, इसका भी मसा निकालेंगे ना तो कितना आता है पता चल जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड मसा हम चलिए फर्स्ट वाला का निकाल देते हैं। दो कमा चार का मसा कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले यहाँ पे दो को हम लोग चार से भाग करेंगे तो यहाँ पे टू टाइम्स में कट जाएगा, तो यहाँ पे एस शून्य प्राप्त हो गया, ठीक है। तो यही इसका क्या हो गया, एच सी एफ हो गया। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन बी में आपका दिया हुआ है, यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार आप लोग जो है ना ये वाला दूसरा वाला उदाहरण भी चेक कर सकते हैं, जैसे कि छः कॉमा आठ ये दो क्रमिक सम संख्या है, ठीक है।
तो अगर यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, दोनों का मासा निकालेंगे तो हम लोग क्या करेंगे कि छः को यहाँ पे आठ से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे फ़र्स्ट टाइम में कटेगा, छः का छः हो जाएगा। फिर यहाँ पे घट के कितना आएगा दोस्तों, दो आएगा। फिर हम लोग दो को क्या करेंगे, छः से डिवाइड करेंगे तो थ्री टाइम्स में कट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका एच एस कितना आया हुआ है, दो आया हुआ है। इसी तरह अगर आप इसको भी चेक कर लेते हैं ना तो दो आएगा। कहने का अर्थ हुआ कि दो क्रमिक सम संख्या का मासा यानी कि एच सी एफ़ कितना होगा दोस्तों, दो होगा। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आ चुका होगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे दूसरा नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि दो परिमेय संख्याओं के बीच कितनी परिमेय संख्या हो सकती है। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ एक या फिर दो और ऑप्शन सी है तीन या फिर अनंत। तो फ्रेंड है दो परिमेय संख्या के बीच कितनी परिमेय संख्या हो सकती है, तो अनंत परिमेय संख्या हो सकती है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तीसरा नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न ये कराया कि यहाँ पे आपको बताना है कि उत्तल लेंस की क्षमता होती है, यानी कि उत्तल लेंस की क्षमता क्या होती है आपको बताना है। तो यहाँ पे देख सकते हो ऑप्शन ए में आपका दिया धनात्मक या फिर ऋणात्मक या फिर शून्य और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड है उत्तल लेंस की क्षमता क्या होती है, पॉजिटिव यानी कि धनात्मक होती है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे चौथा नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या होता है। तो यहाँ पे देख सकते हो ऑप्शन ए में आपका दिया न्यूटन या फिर डाइऑप्टर और ऑप्शन सी है जूल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड लेंस की क्षमता का जो एसआई यूनिट यानी कि एसआई मात्रक होता है ना क्या होते हैं, डाइऑप्टर होते हैं। ये लेंस की क्षमता का फेमस यूनिट होते हैं। और दोस्तों इनके अलावा और भी एसआई यूनिट होते हैं, अन्य मात्रक भी कर सकते हैं, जैसे कि प्रति मीटर हो गया, मीटर इनवर्स हो गया, ये भी दो अन्य मात्रक होते हैं लेंस की क्षमता का। लेकिन ये जो डाइऑप्टर होते हैं लेंस की क्षमता का प्रचलित एसआई मात्रक होते हैं। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पाँच नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। आप कोशिश कीजिएगा कि एक एक क्वेश्चन का आंसर जो ना कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि श्याम श्वेत फोटोग्राफी में प्रयोग होता है, यानी कि श्याम श्वेत फोटोग्राफी में जो ना किसका प्रयोग होता है, एजीसीएल का या फिर एचओ का या फिर एजीबीआर का या फिर एचसीएल का। तो फ्रेंड आपको बता देते हैं, इस प्रश्न को अच्छी तरह से याद कर रखिएगा। श्याम श्वेत फोटोग्राफी में किसका प्रयोग होता है, तो एजीबीआर, कहने का अर्थ है सिल्वर ब्रोमाइड का उपयोग होता है, यानी कि प्रयोग होता है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे छह नंबर प्रश्न जो कि काफ़ी सिंपल प्रश्न है लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि चांदी के ऊपर काली परत और तांबे के ऊपर परत चढ़ना किसका उदाहरण है, काफी इंपॉर्टेंट है। तो देखिएगा दोस्तों, चांदी के ऊपर काली परत और तांबे के ऊपर काली परत चढ़ना ये किसका उदाहरण है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको पेंट होना या फिर यशद लेपन करना या फिर संक्षारित होना या फिर सौंदर्यकरण होना। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए जब चांदी के ऊपर काली पलट मतलब काली परत जम जाता, लेयर जम जाता, ब्लैक लेयर, और तांबा के ऊपर भी ब्लैक लेयर जम जाता है ना, चढ़ जाता है, तो हम समझ जाएंगे कि वो संक्षारित हो रही है, यानी कि वो क्या हो रही है, उसमें जंग लग रहा है, ठीक है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सात नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न को देखना है क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि चिप्स की थैली में किस गैस का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हो ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ हाइड्रोजन गैस का या फिर ऑक्सीजन गैस का या फिर नाइट्रोजन गैस का या फिर क्लोरीन गैस का। तो फ्रेंड है चिप्स के थैली में जो है ना नाइट्रोजन गैस का उपयोग किया जाता है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि आपको बताना है कि पौधों में कार्बोहाइड्रेट के रूप में जमा होता है। तो यहाँ पे देख सकते हो ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ हाइड्रोजन या फिर ऑक्सीजन या फिर नाइट्रोजन और ऑप्शन डी है जल। तो फ्रेंड आपको बता देते हैं पौधों में कार्बोहाइड्रेट के रूप में क्या जमा होता है वही आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए गलत है। तो यहाँ पे आप लोग को याद रखना है दोस्तों, पौधों की पौधों में कार्बोहाइड्रेट के रूप में क्या जमा होता है, स्टार्च के रूप में जमा होता है, ठीक है, स्टार्च के रूप में। तो यहाँ पे आप लोग याद रखिएगा ये जो है ना ऑप्शन है गलत है, ठीक है। यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोग याद रखिएगा, जब भी ये प्रश्न एग्जाम में पूछा जाए कि पौधों में कार्बोहाइड्रेट के रूप में क्या जमा होता है तो स्टार्च जमा होता है, यानी कि स्टार्च के रूप में जमा होता है। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि प्रोटीन के संश्लेषण में किस तत्व का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका जो हाइड्रोजन का या फिर ऑक्सीजन का या फिर नाइट्रोजन का या फिर जल का। तो फ्रेंड है प्रोटीन के संश्लेषण में नाइट्रोजन तत्व का उपयोग किया जाता है। और दोस्तों वायुमंडल में नाइट्रोजन कितना कितना प्रतिशत है, तो सबसे ज़्यादा प्रतिशत पाए जाते हैं नाइट्रोजन गैस, यानी कि अठहत्तर प्रतिशत है, इसे आपको याद होना चाहिए। और दोस्तों ऑक्सीजन गैस कितना प्रतिशत वायुमंडल में, तो लगभग इक्कीस प्रतिशत ऑक्सीजन गैस है, इसे आपको याद होना चाहिए। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे दस नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि आपको बताना है कि अमीबा किस प्रकार की प्रजनन विधि को अपनाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया खंडन या फिर विखंडन या फिर मुकुलन और ऑप्शन डी है कायिक प्रवर्धन। तो फ्रेंड अभी अमीबा जो होते हैं ना ये विखंडन विधि के द्वारा मतलब क्या करते हैं, ये भोजन प्राप्त करते हैं। कह, कहने का अर्थ है जो अमीबा होते हैं ना, ये द्विखंडन या फिर विखंडन प्रजनन विधि को अपनाता है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि आपको बताने की बहुपद x square minus four x plus एक के मूलों का योग होगा। काफी सिंपल प्रश्न है। तो देख सकते हैं ये मैथ्स का प्रश्न, इसको सोल्व करना होगा दोस्तों। तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं जो बहुपद दिया गया है ना x square minus four x plus one, यह एक प्रकार का द्विघात बहुपद है। और द्विघात बहुपद में जब भी पूछेगा मूलों का योगफल तो आपको समझ जाना पड़ेगा कि आपसे क्या पूछ रहा है कि अल्फा प्लस बीटा पूछ रहा है। तो फ्रेंड है अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है, माइनस बी बटा ए होता है। ये आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए। तो बहुत सारे विद्यार्थी यहाँ पे मैथ जिसका कमजोर है तो यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे बी और ए कौन होता है। तो फ्रेंड है जो ए होते हैं ना एक्स स्क्वायर का गुणांक होते हैं। कहने का अर्थ है कि एक्स स्क्वायर के साथ गुना में क्या रखा हुआ, एक रखा हुआ यानी कि एक छिपा हुआ है, तो यहाँ पे ए का मान एक हो जाएगा। और दोस्तों बी जो होते हैं ना एक्स का गुणांक होते हैं, यानी कि एक्स के साथ माइनस चार में ये चार जो है ना ये आपका क्या हो गया, माइनस चार बी हो गया, एक्स का कॉन्स्टेंट हो गया, मतलब सॉरी कोफिशिएंट हो गया। और दोस्तों ये जो ये जो सबसे लास्ट में होते हैं ना कॉन्स्टेंट होते हैं, अचर पद होते हैं, ये सबसे लास्ट में होते हैं, ये ये ना तो एक्स के साथ गुना में होते हैं ना ही एक्स स्क्वायर के साथ गुना में होते हैं। ये अकेले रहेगा, सिंपल रहेगा, ठीक है। यहाँ पे इसकी आवश्यकता नहीं है, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे बी और ए की आवश्यकता है। तो फ्रेंड है अल्फा प्लस बीटा जो होते हैं ना ये माइनस बी बट्टे ए के बराबर होके होते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा पहले से ही फॉर्मूला में माइनस लगा हुआ है तो यहाँ पे माइनस को दे दिए हैं और बी का मान देखिएगा दोस्तों माइनस चार है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे माइनस चार लिख देंगे बटे, और ए का मान एक दिया गया है तो यहाँ पे हम लोग एक लिख देंगे। फिर यहाँ पे देख सकते हैं माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यानी कि प्लस चार बटे एक। कहने का अर्थ हुआ चार बटे एक का मतलब होता है चार, जो कि यहाँ पे ऑप्शन बी में आपका दिया गया है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड है प्रश्न एक रहा है कि द्विघात बहुपद के शून्यकों की अधिकतम संख्या कितनी होती है। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो द्विघात बहुपद के शून्यकों की जो अधिकतम संख्या होती है ना दोस्तों कितनी होती है, एक होती है, फिर दो होती है, या फिर तीन होती है, या फिर चार होती है। तो फ्रेंड द्विघात बहुपद के शून्यकों की संख्या कितनी होती है, दो होती है। और त्रिघात बहुपद के शून्यकों की संख्या कितनी होती है, तीन होती है। इसे आपको याद होना चाहिए। और एक ही बहुपद के शून्यकों की संख्या कितनी होती है, एक होती है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन तेरह नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि द्विघात बहुपद x square minus five x plus six के शून्य है। तो चलिए ये एक प्रकार का द्विघात बहुपद है जो कि x square minus five x plus छः के रूप में लिखा गया है, यानी कि इसको हम लोग कैसे सोल्व करेंगे। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले आपको पता होना चाहिए ए बी सी, ठीक है। तो यहाँ पे ए का मान कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर के साथ गुना में जो रहता है ना वो आपका ए होता है, तो यहाँ पे ए का मान एक है। और दोस्तों बी जो होते हैं ना वो क्या होते हैं, एक्स का गुणांक होते हैं, तो यहाँ पे माइनस पाँच हो जाएगा। और सी जो होते हैं ना क्या होते हैं, कॉन्स्टेंट होते हैं, जो सबसे लास्ट में होते हैं किसी भी बहुपद के। तो यहाँ पे ए बी सी का मान पता चल गया है। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, तो क्या करना होता है दोस्तों, ए सी ज्ञात करना होता है, यानी कि ए को सी से गुना करना होता है, यानी कि यहाँ पे पहले वाले को आखिरी वाले से गुना करेंगे एक्स स्क्वायर, यानी कि ए को एक को जो है ना हम लोग सी के साथ गुना करेंगे। सी का मान देख सकते हैं छः है, तो यहाँ पे छः लिख लिख चुके हैं, ठीक है। फिर हम यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको एक बार उतार लेंगे, जैसा कि देख पा रहे हैं x square minus five x plus six है, इसको हम लोग क्या करेंगे जीरो के बराबर करेंगे, क्योंकि हमको शून्य ज्ञात करना है, तो ये जीरो के इक्वल होंगे, ठीक है। तो फ्रेंड आपको यहाँ पे हम क्या किए, एसी ज्ञात किए, तो एसी जो प्राप्त हुआ ना छः प्राप्त हुआ। फिर यहाँ पे आपको क्या करना है, छः का फैक्टर करना है, तो ये छः जो है ना कितना बार में कटेगा, किससे कटेगा, दो बार में, थ्री टाइम्स में कट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा इसको तोड़ने के बाद आपको क्या करना होता है कि दो और तीन को जोड़ने या घटाने से कितना प्राप्त होना चाहिए, पाँच प्राप्त होना चाहिए। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा माइनस दो और माइनस तीन ये दोनों आपस में ऐड होकर कितना प्राप्त होता है, माइनस पाँच प्राप्त होता है। तो यहाँ पे माइनस फाइव की जगह हम लोग लिख सकते हैं माइनस दो माइनस तीन। तो चलिए इसको हम लोग लिखते हैं x square minus two x minus three x plus six बराबर शून्य, ठीक है। इसको इस प्रकार लिख चुके हैं। फिर हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, जो उभयनिष्ठ होगा ना उसको उभयनिष्ठ ले लेंगे। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर और एक्स में कॉमन क्या आ रहा है दोस्तों, एक्स कॉमन आ रहा है, तो यहाँ पे अंदर में क्या बच गया, एक्स माइनस टू बच गया, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं माइनस और प्लस में यहाँ पे क्या कॉमन आएगा, माइनस आ जाएगा। तो यहाँ पे तीन और छः में कॉमन क्या आ जाएगा दोस्तों, तीन आ जाएगा। तो अंदर में आपका क्या बचेगा, एक्स माइनस टू बचेगा, ठीक है, बराबर जीरो। तो देख सकते हैं यहाँ पे एक्स माइनस टू और यहाँ पे भी एक्स माइनस टू, ये दोनों जगह सिमिलर हो चुका है। जब सिमिलर हो जाएगा ना तो हम लोग क्या करते हैं कि एक्स माइनस थ्री को पहले उतार लेते हैं, एक्स माइनस थ्री को उतार लेंगे, फिर हम यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, एक्स माइनस टू को उतारेंगे, ठीक है, एक्स माइनस टू को। ये दोनों किसके इक्वल होंगे, जीरो के इक्वल होंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको करना है दोस्तों एक्स माइनस तीन को क्या करना है, जीरो के बराबर कर देना है। फिर यहाँ पे आपको क्या करना है, एक्स माइनस दो को जीरो के बराबर कर देना है, क्योंकि ये जो ये दोनों जो है ना जीरो के बराबर है। तो फिर हम लोग क्या करेंगे कि माइनस तीन जब जीरो की तरफ जाएगा तो प्लस तीन हो जाएगा, फिर ये यहाँ पे माइनस दो जब जीरो की तरफ जाएगा तो प्लस दो हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक्स का मान तीन आ गया है और दोस्तों यहाँ पे एक्स का मान दो आ गया है, ठीक है। तो यहाँ पे तीन कुमा दो या फिर दो कुमा तीन कौन सा ऑप्शन दी में दिया गया है, ऑप्शन सी में आपका दिया गया है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आ चुका होगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में ये प्रश्न जो है ना काफी बार पूछा जा चुका है, इस तरह के प्रश्न है। तो प्रश्न एक रहा है कि यदि अल्फा कुमा बीटा बहुपद x square plus two x plus one के शून्य है, तब यहाँ पे आपको बताना है कि एक बटे अल्फा प्लस एक बटे बीटा का मान क्या होगा। तो चलिए दोस्तों इसको हम शानदार तरीके से हल करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको पता होना चाहिए ए का मान कितना है, बी का मान कितना है और सी का मान कितना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे तीनों तीनों का वैल्यू जो है ना फटाफट से ज्ञात कर लेते हैं।
तो फ्रेंड अभी अभी हम आपको बताए जो ए होते हैं ना एक्स स्क्वायर का गुणांक होते हैं, जो कोफिशिएंट एक्स स्क्वायर का एक है, और बी जो होते हैं ना एक्स का गुणांक यानी कि दो है, और सी जो होते हैं ना कांस्टेंट होते हैं जो सबसे लास्ट में होते हैं, ये तो ना तो एक्स के साथ गुना में होते हैं ना ही एक्स स्क्वायर के साथ गुना में होते हैं। तो यहाँ पे ए बी सी प्राप्त हो चुका है। फिर हम लोग यहाँ पे फॉर्मूला को फॉलो करेंगे। यहाँ पे फॉर्मूला क्या है दोस्तों, एक बट्टे अल्फा प्लस एक बट्टे बीटा बराबर फॉर्मूला क्या होता है, माइनस बी बटे सी होता है। क्या होता है, माइनस बी बटे सी। तो सिंपली यहाँ पे हम लोग वैल्यू को रखेंगे, उसके बाद आंसर आपके सामने हाजिर हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं माइनस पहले से, तो यहाँ पे माइनस को उतार लेंगे, और बी यानी कि यहाँ पे दो दिया गया है, तो यहाँ पे माइनस दो बटे सी का मान देख सकते हैं यहाँ पे एक है, तो माइनस दो बटे एक कहने का अर्थ हुआ माइनस दो, ठीक है, जो कि यहाँ पे देख सकते हो ऑप्शन बी में आपका दिया गया है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं ये भी प्रश्न जो है ना आपको काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आ चुका होगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। तो फ्रेंड प्रश्न ये कराए कि वियना कांग्रेस में कौन राष्ट्र सम्मिलित नहीं था। तो देख सकते हो ऑप्शन ए में आपका दिया रूस या फिर जर्मनी या फिर ब्रिटेन, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है फ्रांस। तो फ्रेंड है वियना कांग्रेस में कौन राष्ट्र सम्मिलित नहीं था, तो जर्मनी राष्ट्र सम्मिलित नहीं था, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सोलह नंबर प्रश्न जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, गत वर्ष में काफ़ी बार पूछा जा चुका है, इसीलिए आप कोशिश कीजिएगा दोस्तों एक एक क्वेश्चन का आंसर जो है ना लाइव चैट में या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। तो देख सकते हैं प्रश्न एक रहा है कि एक्ट ऑफ यूनियन किस वर्ष पारित हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है सोलह सौ अट्ठासी में, या फिर अठारह सौ सात में, या फिर सत्रह सौ अट्ठासी में, या फिर सत्रह सौ सात में। तो फ्रेंड है एक्ट ऑफ यूनियन जो है ना ये सोलह सौ अट्ठासी में पारित हुआ था, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड है प्रश्न एक रहा है कि लाल कुर्ती का गठन किसने किया था। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दे मेजिनी ने, या फिर काबूर ने, या फिर बिस्मार्क ने, या फिर गैरीबाल्टी ने। तो फ्रेंड है लाल कुर्ती का जो गठन किया था ना किसने किया था, ये प्रश्न हम आपको काफी बार बता चुके हैं, तो गैरीबाल्टी जी ने किया था। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया वनोन्मूलन या फिर गहन खेती या फिर अति पशुचारण या फिर अधिक सिंचाई। तो फ्रेंड है पंजाब में भूमि निम्नीकरण का जो मुख्य कारण है ना क्या चीज़ है, अधिक सिंचाई। ये भी प्रश्न हम जो है ना आपको काफ़ी और बता चुके हैं।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि काफ़ी ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि सोपानी कृषि किस राज्य में प्रचलित है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ हरियाणा में या फिर पंजाब में या फिर बिहारी का मैदानी क्षेत्र में या फिर उत्तराखंड में। तो फ्रेंड है ये जो सोपानी कृषि है ना ये उत्तराखंड राज्य में प्रचलित है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि मरुस्थलीय मृदा का विस्तार में से कहाँ है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका उत्तर प्रदेश में या फिर पंजाब में या फिर उत्तराखंड में और ऑप्शन डी है राजस्थान में। काफ़ी सिंपल प्रश्न है, हम आपको काफ़ी बार बता चुके हैं। तो मरुस्थलीय मृदा का जो विस्तार है ना राजस्थान राज्य में है, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे इक्कीस नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि मेढक के प्रजनन को नष्ट करने वाला रसायन कौन है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दे बेंजीन या फिर यूरिया और ऑप्शन सी एंड्रीन या फिर फास्फोरस। तो फ्रेंड है मेढक के प्रजनन को जो नष्ट करने वाला जो केमिकल है ना एंड्रीन है, इसे आपको याद होना चाहिए दोस्तों। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि प्राचीन काल में पृथ्वी के वातावरण में कौन सी गैस नहीं थी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे अमोनिया या फिर ऑक्सीजन या फिर हाइड्रोजन सल्फाइड या फिर मीथेन। तो फ्रेंड है प्राचीन काल में पृथ्वी के वातावरण में जो है ना ऑक्सीजन गैस नहीं थी। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बायोलॉजी का प्रश्न है दोस्तों, ये कस, ये प्रश्न जो है आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो प्रश्न ये करा है कि लिंग निर्धारण में शुक्राणु या डिंब में किसका भूमिका होती है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया अंडाणु की या फिर बीजाणु की या फिर शुक्राणु की और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड है लिंग निर्धारण में शुक्राणु या डिंब में मतलब शुक्राणु या डिंब में किसकी भूमिका होती है, तो शुक्राणु की भूमिका होती है, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे चौबीस नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि बड़े बड़े बांधों से होता है, तो बड़े बड़े बांधों से क्या होता है, सूखा होता है या फिर वनों का विकास होता है या फिर भूखमरी होता है या फिर सिंचाई की व्यवस्था होता है। तो फ्रेंड जो बड़े बड़े बांध होता है इससे क्या होते हैं, सिंचाई की व्यवस्था होती है, यानी कि यहाँ पर डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि मधुमेह में लाभदायक होता है, यानी कि मधुमेह में ला, मधुमेह में लाभदायक क्या चीज होता है।
तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ आम या फिर जामुन या फिर गुलर या फिर बैल। तो फ्रेंड मधुमेह यानी कि डायबिटीज जिसको चीनी रोग हो जाता है ना, तो उसको उसको जो है ना किस चीज़ का आवश्यकता ज़्यादा होता है, जामुन की आवश्यकता होती है, यानी कि लाभदायक होता है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये भी प्रश्न जो है ना गत वर्ष में काफ़ी बार पूछा जा चुका है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि एक कोशिकीय शैवालों में जल का परिवहन होता है, यानी कि किसके द्वारा होता है एक कोशिकीय शैवालों में जल का परिवहन? तो फ्रेंड एक कोशिकीय शैवालों में जो जल का परिवहन होता है ना विसरण के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? विसरण के द्वारा। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए भी प्रश्न जो है ना मोस्ट इंपोर्टेंट है। आप कोशिश कीजिएगा कि एक एक क्वेश्चन का आंसर जो है ना लाइव चैट में फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि वर्ष भर में किसी देश में अर्जित आय की कुल मात्रा को क्या कहते हैं? काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दिया राष्ट्रीय आय या फिर प्रति व्यक्ति आय या फिर राजकीय या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड है वर्ष में, वर्ष भर में किसी भी देश में अर्जित आय की कुल मात्रा को हम लोग क्या कहते हैं? नेशनल इनकम कहते हैं, यानी कि राष्ट्रीय आय कहते हैं। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि सन 2008 से 2009 के अनुसार भारत की औसत प्रति व्यक्ति आय है कितना था, ठीक है। तो ये भी प्रश्न हम आपको काफी बता चुके हैं। तो आप कोशिश कीजिएगा कि एक एक क्वेश्चन का आंसर जो है लाइव चैट में कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। तो फ्रेंड जब सर्वे किया गया था 2008 से 2009 के जनगणना के अनुसार तो भारत का जो एवरेज पर कैपिटा इनकम था ना कितना था? पच्चीस हज़ार चार सौ चौरानवे रुपये थे। कितने थे? पच्चीस हज़ार चार सौ चौरानवे रुपये थे। यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण ये भी प्रश्न है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि भारत में किस राज्य का प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है, यानी कि सबसे ज़्यादा है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दिया बिहार का या फिर उड़ीसा का या फिर हरियाणा का या फिर गोवा का। तो फ्रेंड आपको बता देते हैं भारत के गोवा राज्य का प्रति व्यक्ति आय क्या है, सबसे ज़्यादा है। और दोस्तों भारत के किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है? तो बिहार राज्य की प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि उनमें कौन विजातीय यौगिक है, यानी कि विजातीय पदार्थ है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको चूना पत्थर या फिर खड़िया या फिर संगमरमर या फिर नमक। तो फ्रेंड है विजातीय पदार्थ जो है ना कौन चीज़ है, नमक है। और दोस्तों नमक का रासायनिक सूत्र क्या होता है, NaCl होता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, सोडियम क्लोराइड कहते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे हम लोग जो है ना फाइनली क्लास टेन के MIX TEST में हम लोग काफ़ी शानदार तीस मोस्ट इंपोर्टेंट अति महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्न को देख चुके हैं। अगर आप 30 में से 25 सही करके दिखाए ना तो आपका तैयारी काफ़ी अच्छी तरीके से चल रही है, ठीक है। अगर आपका 25 यहाँ 30 में से 25 सही नहीं हुआ तो आप समझ जाइए कि आपका तैयारी थोड़ा डाउन है, आपको और भी तैयारी करने की ज़रूरत है, ठीक है। इसीलिए आप जो है ना डेली क्लास कीजिए। तो यहाँ पे जिस भी विद्यार्थियों को क्लास का टाइम पता नहीं है तो यहाँ पे आप लोग जल्दी से फटाफट से क्लास का टाइम को नोट कर लीजिएगा दोस्तों। यहाँ पे डेली जो है ना एक बजे दोपहर में क्लास होती है, जो कि काफ़ी शानदार क्लास होती है। और यहाँ पे देखिएगा दोस्तों यहाँ पे छः बजे शाम में जो है ना काफ़ी धमाकेदार क्लास होती है। और यहाँ पे नौ बजे जो है ना डेली क्लास टेन के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक चलता है। तो ये तीनों क्लास को जरूर देखिएगा दोस्तों। और हमारे वेबसाइट पे जो है ना डेली धमाकेदार ऑनलाइन टेस्ट चलती है, जिस भी विद्यार्थियों को ऑनलाइन टेस्ट देने नहीं आता है तो फटाफट से हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ सकते हैं। तो जल्दी से आप मेरा व्हाट्सएप नंबर को सेव कीजिए। मेरा व्हाट्सएप नंबर है सिक्स टू जीरो सिक्स है zero seven six five six nine. Simply इस नंबर को सेव करना है और आपको बोलना है कि सर हमें व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए, या फिर आप हमें बोल सकते हैं कि सर हमें ऑनलाइन टेस्ट देने नहीं आता है, या फिर हम जो है ना काफ़ी सारे विद्यार्थियों को यानी कि टोटली सभी स्टूडेंट को हम पीडीएफ प्रोवाइड करा चुके हैं साइंस का और हिस्ट्री का, ठीक है। इसी तरह अगर आप क्लास टेन के सभी सब्जेक्ट का daily free of cost PDF प्राप्त करना चाहते हैं ना तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जल्द से जल्द जुड़े, ठीक है। और इस वीडियो को अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा। और जो भी विद्यार्थी अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से फटाफट से आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ जाइएगा। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आप हमारा सदस्य बन जाइए। इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों में। फिर यहाँ पे मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.